नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का अपना चैनल आईएंटी हिंदी टेक में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे फोन पे वालेट फुल के वाईसी के बारे में आप सभी को पता होगा कि हम लोग बहुत दिनों से इंतजार कर रहे थे कि कब फोन पे वालेट की फुल के वाईसी एविलेबल कराएज आएगी और हम लोग फोन पे वालेट में फुल के वाईसी को कम्पलीट कर पाएंगे तो इस वीडियो में हम आपको मौकिक रूप से बताएंगे कि किस तरह से आप फोन पे वालेट का फुल के वाईसी कम्पलीट कर सकेंगे तो इस वीडियो को अंति तक देखे इस वीडियो में हम आपको पूरा प्रोसेस बताएंगे कैसे आप चेक कर सकेंगे कि आपके एरिया में ये एविलेबल है या फिर नहीं और कैसे आप फोन पे वालेट का फुल के वाईसी कम्पलीट कर पाएंगे सबसे पहले आप लोग अपना फोन पे वालेट अप्लिकेसन को ओपिन कर लीजिए ओपिन करने के बाद आपको आना है माई मानी में माई मानी वाले आपसंस पर क्लिक करना होगा My Money वाले options पर क्लिक करने के बाद आपको phone पे wallet पर क्लिक करना होगा जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं phone पे wallet लिखा हुआ है इस पर आपको क्लिक करना होगा अब जोस्तों जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगी आपको उपर में यहाँ पर एक interface नजर आएगा जहाँ पर लिखा जाएगा कि phone पे wallet का full KYC आप यहाँ से complete कर सकेंगे और प्रोशीड की एक options आएगी अगर यहाँ पर नहीं आ रही है तो बिड्रोबल वाले options पर क्लिक कर लेना बिड्रोबल वाले options पर अगर आपके area में available रहेगा phone पे wallet का full KYC तो यहाँ पर आपको वाले options दिख जाएगा तो फिलाल हमारे area में यह available नहीं है जिसके बज़ा से अवी नहीं दिखा है फिर भी हम आपको मौकिक रूप से बताने वाले हैं कि किस तरह से process यहाँ पर आपको करना है और कैसे phone पे wallet का full KYC आप complete कर सकेंगे तो आप wallet में add money भी कर पाएंगे जो कि monthly limit ज़्यादा से ज़्यादा एक लाख रुपए आपका किया जाएगा ठीक है अप टू यानि कि maximum एक लाख रुपए आप wallet में load money कर पाएंगे spend कर पाएंगे उसके बाद दोस्तों withdraw कर सकेंगे अपने bank account में जो भी आपका wallet valence रहेगा उसे आप bidro अपने bank account में कर सकेंगे लेकिन cashback वाला amount आप नहीं कर सकेंगे सिर्फ top of वाला amount आप कर सकेंगे तो आप नीचे में लिखा हुआ देख सकती है कि हमारे area में अभी full KYC का features उपलब्द नहीं कराया गया है लेकिन दोस्तों यदि आपके area में उपलब्द कराया जाता है और प्रोशीट की options मिलती है तो आप लोग किस तरह से पड़करिया कर सकती है मौकी group से हम बता आदे रहे हैं आपको प्रोशीट की एक options मिलेगी उस प्रोशीट भाले बटन पर जब आप क्लिक करोगे तो आपको pan detail डालने की options आएगी जैसे आपका name क्या है आपका date of worth क्या है pan card number डालने की options आएगी gender डालने की options आएगी उसके वाद pan का एक fresh photo आपको upload करनी परेगी जो live आपको खीचना है ऐसा नहीं कि आप gallery से उठा लेना gallery से नहीं उठाना है आपको उसी समय pan card का photo खीच के upload करना है जो भी नाम date of worth वेगर आप दोगे वो pan card पर same to same होना चाहिए उसके बाद आप लोग pan card को upload करके save and next पर क्लिक कर देना जब आप लोग save and next पर क्लिक करोगी उसके बाद address proof की options आएगी जहां पर आप लोग passport या फिर driving license या फिर voter ID को select कर सकती है मैं आपको बता दो कि phone फे wallet का full KYC में अभी फिलहाल यहां पर आधार card की address रूप में नहीं allow किया गया है तो आप लोग voter ID, passport या फिर driving license को upload कर देना कोई एक select करके आप लोग upload कर देना जो कि दोनों side का photo आपको live खिचना परेगा इसे भी आप gallery से उठा कर नहीं upload कर सकती है उसकी बाद दोस्तों आपको एक live selfie खिचना है आप लोग इस photo को भी gallery से नहीं ले सकोगे एक selfie खिचना है और selfie आपको खिचना है सिर्फ आपका face जो है सही ढंग से नजर आना चाहिए clear दिखना चाहिए full photo की जरूरत नहीं पड़ेगी उसकी बाद आपको next कर देना है next करने के बाद verify होगा save and next पर click करोगे तो verify होगा आपका KYC detail जो की digital process से किया जाता है अब जैसे ही verify होगा उसके next process में आएगी KYC visit address डालने की options यानि कि आप अपना घर का address डालिए जहां पर phone पे का agent आकर आपका complete full KYC करके जाए तो आपको अपना address डालना परेगा सही सही address डालने के बाद आप जब next करोगे उसके बाद आएगी appointment book करने की options जहां पर आप अपना date and time select कर सकते हैं मतलब कौन सी date में आप agent को अपने घर पर बुलाना चाहती हैं कौन से date में agent आप से संपर्क करें कौन से time में आप से संपर्क करें और आपका KYC को complete करके जाए अब जब appointment date on time select कर लोगी उसके बाद आपको को एक keyword code भी मिलेंगे जिसका screen shot आप जरूर रखेगा उसी keyword code के मदद से agent आपका full KYC कर पाएंगे phone पे का ठीक है तो आपको यहां पर original document रखना है जो document आप upload करते हैं जैसे आप pen card upload करती हैं तो pen card आपको रखना परेगा passport अगर अपलोड करते हैं ड्राइवी लेसेंस अपलोड करते हैं address group में तो आपको ड्राइवी लेसेंस को original रखना परेगा ताकि agent आकर आपका verification को complete कर सके उसके बाद आपको signature बगारा भी करना होता है तो वो agent जो है अपने सामने में signature करवा लेंगे और upload कर देंगे उसके बाद आपको कुछ नहीं करना होता है बतलब 10-15 मिनट वाद phone पे का full KYC complete हो जाएगा तो दोस्तों यहाँ पर मौकिक रूप से हमने आपको बताया है कि यदि आपके phone पे wallet में ऐसा कुछ options आ रहा है तो आप लोग phone पे wallet का full KYC कैसे complete कर सकेंगे तो दोस्तों इस वीडियो में हमने आपको बता दिया है मौकिक रूप से कि phone पे wallet का full KYC आप लोग कैसे complete कर पाएंगे यदि आपके area में यह available है तो तो दोस्तों इस वीडियो में फिलाल इतना है इसी तरह के नए अपडेट के लिए चैनल को सबस्क्राइब करना विल्कुल विना भूले और इससे जूरी कोई भी सवाल होती हो आपके दिल में तो वे ही चैक कॉमेंट करें मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में हमें दीजी इचाज़त तब तक के लिए गुड़ बाई